हेलो एंड वेल्कम तो दो यूट्यूब चैनल लर्ण विद हर्विंदर से रते इस वीडियो विच असी करांगे पेसे बी क्लास सेमद इंग्लिश लेसन नंबर टू पोईम दनाये ट्रेंट्स दोस्तो इस वीडियो विच पहला से इस पोईम नूँ पढ़ांगे समझांगे तेस तो बाद सी बैक अक्सिसाइस से अक्टिविटीज करांगे पर शुरू करन तो पहला एक संदेश जेजे तक आप सारे ने यूटिब चैनल लर्नवे धर्विंदर सर नू सब्सक्राइब नी किता तो चैनला नू सब्सक्राइब जरूर करो ता तो नविया वीडियो सा आप सारे नू समय से प्राप्त हो सकना आओ शुरू कर देऊं पहला सी करांगे प्री रीडिंग पाठ पढ़न तो पहला सी ओखे शब्दा दे आर्थ करांगे पसेंजर पसेंजर दा मतलब हुनदा यातरी प्रैशियस प्रैशियस दा मतलब हुनदा कीमती मेल मेल दा मतलब हुनदा धाक या चिठ्थी पत्तर फ्रेट फ्रेट दा मतलब उंद समान जो एक था तो दुजी था लेखे जाया जंद दुस्क डुस्क दा मतलब हुंद शाम दा सम्हां। डॉन स्वेरे तड़के तड़के स्वेर्द सम्हां। विदाउट बिना। फेल फेल दा मतलब है असफल। ते हो नसी पढ़त दिया पोईम ट्रेंस। शेल गड्डियानहा क्या है तो of वाक्षक्त हैसे रेलिएग्टियनह पहाडा तो हुँन्द है मेंदानन्धा हुँन्धिया दें पहाड़ाधियां नीका हुँन्धियां और भाक्षछंयें सबीलेट नीकां लिवन्च में जब आटकिो पहाड़ागाय वसिते फॉन तो बिना किसे गलती तो लेके आगी हैं, सफलता पूरवक लेके आगी हैं थाउजन्स ओ फ्रेट कार्स, और रशिंग ओन, थ्रू डे एंड डाकनेस, थ्रू डस्क अन डॉन, ओवर दा माउंटेंस, ओवर दा प्लेंस, ओवर दा रिवर्स, हेर कम दा ट्रेंस फ्रेट कार्स उन्दा माल गड़ियां, कि हजारा माल गड़ियां, पजियां आ रियां हन, दिन अते राद, शाम अते स्वेर ते जिस दा मतलब है कि गड़िया लगातार ही चल रही है हन, किनन उपर चल रही है हन, पहाणा दे उपर चल रही है हन, मैदाना दे उपर चल रही है हन, नदिया दे उपर चल रही है हन, ते साथ दी हरील गड़िया आ जान दिया हन ते दोस्तों ऐसी की बहुती ब्यूटिफुल पोईम ट्रेन्स जिसनों लिख्या सिगा जेम्स एस टिपट ने मैंनू पूरी उम्मीद है कि आफ सारे नू एया पोईम बहुती चंगी तरा समझ आगी होएगी होन सी करांगे इस थी एक्टिविटीज एक्टिविटी टू है कि सनों न या means of transport आवाजाई दे साधन दसे गए हैं तसी लिखना है कि ये land विच जमीन विच चलन वाला साधन है सकाई असमान विच उड़न वाला साधन है या पाणई विच चलन वाला साधन है ते होन सी कि साधन देख दिया है वी कार है वो लैंड विच चल दिया है ते कार नो सी लैंड दे टेबर दे थले लिख दांगे असमान है वो सकाई हवा विच उड़ दे असमान विच उड़ इस त्व बाद ऑटो ते बस तर्थे चलदे तयु आने लिएता जाएगे शेप आ वाटर वाले चाहेगे चJoshा क्या जा जाएगा पण डुबबी ऌह मі स्पभ्मारी नुंदु उस पाण दुबबी र म det वह चल दीए ते हुने activity 3, write answers to the following questions ते यसी इनना प्रिश्न दे उत्तर देडे हन What places do the trains go? ते trains किते जान दिया हन? The trains go over the mountains, plains and rivers They point accordingly trains पहान दे उपर मैदान दे उपर अते न दिया दे उपर जान दिया हन What do they carry? ते trains अपने नाल की carry कर दिया हन? They carry passengers, mail and precious loads The trains अपने नाल यात्रियां नू, चिठी पत्र याँ डाग नू अथे यात्रियां दे समान नू अपने नाल लेके जान दिया हन Why does the poet call passengers and mail as precious loads? ते कभी ने यात्रियां अथे उनना दे चिठी पत्र नू precious loads कीनती क्यों क्या? The poet calls passengers and mail as precious loads Because both humans and their mails are very important क्योंकि human अथे उनना दियां चिठी यां बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हैं इस करके कभी ने उनना नू precious loads क्या Where do the trains run? ते trains कित्थे दौड दिया हन? The trains run over the mountains, plains and rivers ते उन पहाना दे उपर, मैदाना दे उपर अथे नदियां दे उपर दौड दिया हन What are freight cars? ते मालगड़ियां की हन दिया हन? Freight cars are railway wagons, used for carry goods यह, used for carrying freight Wagons उन्दा मालगड़ियां दबबा ते freight cars उन मालगड़ियां हन दिया हन, जिनना विच एक था तो दुज्जी था, goods सुमान लेके जाया चंद ते इस तो बाद activity 4, read the following lines and answer the questions that follow ते सनु लाइना देती हैं हन, through day and darkness, through dusk and dawn What do the above lines refer to? ते लाइन्स किस चाहीज़वल इशारा कर दिया है, नदा की मतलब है The above lines refer to the constant working of the trains ते अनल लाइना तो सनु लाइना लाइना तो सनु लाइना लाइन्स ने उ लगातार चल दिया हन पामे दिन हुवे, पामे रात हुवे, पामे शाम हुवे, पामे स्वेर हुवे उस्तो बाद, what do the day and darkness and dusk and dawn in the poem tell the readers that train runs from one place to another at all times of the day ते समय यह पता लगदा, train लगातार चल दिया है अनल लगातार चल दिया है दिन हुवे डेजगतार चल दिया ते इस्तो बाद है learning language, ते learning language विछ इसी grammar सिखांगे ते सिखांगे, conjunction, conjunction हुन्दा योजग. ते दो वाक्षा नो जोड़न वाले शब्दा नो योजग या conjunction क्या जानता है? ते केडे केडे conjunction हुन्दे हैं, so, because, although, and, yet. ते अनना कंजेक्शन सी वर्तो गर कैसी दो वाक्का नू दो संटेंसेस नू जोड सक दे हां ते इस तो बाद लिखे हैं, we use conjunctions like and and or, but, because and although to join two parts of sentences वी दो वाक्का नू जोडन लई यासी कंजेक्शन सी वर्तो कर दे हां conjunctions can be used to give more or unexpected information, results, opinion and reasons ते conjunctions दी वर्तो वद information देंड लई, unexpected information देंड लई, result देंड लई, option देंड लई, reason कारण देंड लई, conjunction दी या योजग दी वर्तो कि दी जान दी है ते होन सी करांगे activity 5 ते स्वेज़े complete sentences given below with so or because, here are few examples ते सो दा मतलब उन्द है S करके, ते because दा मतलब उन्द है क्योंकि ते असी अन्ना दी वर्तो करनी है ते अन्ना दी वर्तो सी सिखांगे ते पहलना साननों example सो दारना दिती हैंगी या है राजन is happy because he stood first in the race ते राजन खुश है क्योंकि यो रेस विच first आया है ते सो दा मतलब उन्द है S करके, ते because मतलब उन्द है क्योंकि ते अज मी पहरा सी S करके मैं school नहीं गया I went to the cinema because it was a holiday ते मैं सनेम मा गया क्योंकि अज छुट्टी सी ते उस तो बाद सनु दसे आया कि से Sो दी वर्थो कदो करनी ते because दी वर्थो कदो करनी है ते because या क्योंकि दी वर्थो करनी है कारण दसनली for giving reasons ते so S करके दी वर्थो करनी है result दसनली नतीजा, दसनली या purpose, उदेश दसनली ते होना सी फिलप्स करांगे तो सानू हो जादा क्लियर होजेगा मैं डॉग वास हंगरी सो इट स्टोल बिस्कुट्स फ्रॉम दा शेल्फ ते मेरा डॉग या पुखा सी ते एस करके उसने शेल्फ विच्छो बिस्कुट है वो चुरा ले I am feeling sleepy because I am tired ते मिननू नीद आरी मन sleepy feel कर रहा है क्योंकि मैं थक्या हुए आहा बबली बॉट न्यू क्लोस विकोज शी वांटे टो वीर देम ओन दिवाली ते बबली ने नवे कपड़े खरीदे क्योंकि उसने दिवाली वाले दिन नवे कपड़े पार नहीं हन It was raining so my books got wet He did not study hard so he feared the test I asked for directions because I was lost I did not clean the room so it became dirty I met with an accident because I was driving fast I went to the doctor because she was feeling sick I called because she was sick Mohan did not help Sohan because he was not well Mohan did not help Sohan because she was sick Then activity 6 We will learn the new conjunction although yet Although means that it is not yet Yet means that it is not yet It was raining I went to school Although it was raining yet I went to school So I went to school and then I went to school So it was a holiday I did not go to the cinema Although it was a holiday yet I did not go to the cinema So I went to school and then I went to school and then I went to school So we used although and yet in the same sentence for unexpected or different information So the woman's going to be unexpected So I am going to Max This means that there is Probably a short sentence of old So we must take tests My dog was hungry it did not ate biscuits What makes my dog hungry yet इस वाचिंग गाए मुवी तरफ थे औह रिए उसणी तरफ यह रेंट रिया रदा पर फिर विय व मुवीय के रहें ऑस ब्ली वाँट टु वियर नुटल रॉस संदी बंड मैं ऐ थे अल्थ वब भी वाँट टु नुट वा दीटिन नुट वाली एच धिक मूषि प्छ दो तेस तो बादे, I was lost, I did not ask for directions, although I was lost, yet I did not ask for directions, ते पावे में रिस्ता पूल चुका सेगा, गो आस गया सेगा, पर फिर भी में किसे तो रिस्ता नहीं पुच्छेया, my room was dirty, I did not clean the room, although my room was dirty, yet I did not clean the room, I was ill, I did not go to the doctor, although I was ill, yet I did not go to the doctor, Mohan and Sohan were friends, Mohan did not help Sohan, although Mohan and Sohan were friends, yet Mohan did not help Sohan, I went to the market, I did not buy anything, तेस दो जाएगा, although I went to the market, yet I did not buy anything, ते दोस्तो होन सी करांगे, activity 7, listen to the teacher recite the following poem and repeat after her, यहां हिम, ते होन सी clouds बदला बार एक कविता पढ़ांगे, ते फेर तुसी उसनू कविता नू समझना, ठीक है, ते वाइचीप वा टीएट चिटीपेड विटफते किन नू क्या बदला नू क्या डागया, क्योंकि जड़े बदना ऊब अबख वा içडेमें चिड़ने सी फे Wait शिप on a blue hill, blue hill है समाननो क्या गया Hello White रहे होु तेहून एक्टिविटी एडवे चसे सिखांगे राइमिंग वर्ड्स ओ शब्दुन देने जिनना-दी साउंड एंडिंग साउंड है इक कोजी हुंदी है जिमें मेल ते फेल जी मीन्स की एनना दी एंडिंग साउंड सेम ही है डाउन लाउन प्लेंस ट्रेंस ते राइमिंग वर्ट्स है गे हैं हुन सी करना के एक्टिविटी नाइन डिसकस विद यूर पार्टनर हो णो तुसी अपने पार्टनर ना लेद डिसकस करने है कि तह अन्हों किस टरह दी यात्रा पसंतया ट्रें दी यात्रा पसंत सबस्टोव से कुछ प्रेशं ना डिसकस करने हां do you like to travel by train by train ship यां प्लें ते पहला पुछेगक ता आन्नों ट्रें ship यह फिर पैसंद है। इस दे अंशर विच तुसी लिख से तो है यहां लाइक तो ट्रेवल बाए, ट्रें यह प्लेट कि हाँ, मैं नू ट्रेह प्लेट यह प्लेटी क्योंकि मुंबई क्योंकि मुंबई बोद दूर आते हैं मेरा सपना कि मैं आरोप्लेन विच ट्रेवल करां ते इस तना सी लिख सकते हैं इफ यू डिसाइट तो गो बाट रेन वट वुड यू लाइक टू टेक विद यू जे तुसी ट्रेन विच जानो जाओ ते तुसी अपने ना कीकी लाज होगे ते इस तो तर विच असी लिख सकते हैं आउड लाइक टू टेक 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 टेबल आइटम्स लगेज मोबाइल फोन एंड बुक ते मैं अपने ना खान पीन तसमान लगेज ते टैची विगारा नोबाइल फोन ते एक पुस्तक अपने ना लाज आवांगा ते अगला है एक्टिवडी टैन ते सविच न असी परअगराफ लिखने अर्ज जर्णी बाए बस ते बस विच जो तुसि जर्णी किती होईगी ते तुसि उस ते बारे परागराफ है वो लिख सकते हो ते ऐसी इस विच लिखे दूरिंग माई समर विकेशंस आ ट्रेवल फॉम करद तो शिंबला बाई वस ते गर्मियादी चुटियां विच मैं खरद तो शिंबला गया सी का बस जे विच ते फस्ट वी रिच चंडीगट बस टेंड बस टेंड बस पर शिंबला ते पहलना सी च इड़की वाले पास से बया गया थे खुद्रती नजार्यां दा सुंदर नजार्यां नू मैं इंजुआई किता वी रिच शिंबला इन फोर आर्स अथे ऐसी चार कंटेयां विच शिंबला पॉंचे इट वोज़ वंदरफुल एक्सपिरियेंस ते हो मेरे ली बहुत ही हर बंदर सिंगनों देव इजाज़त सत्स्रीयकाल